सम्मानित मुल्क के मालिकों, मैं bauddha dhamm sumit ratan इस समय हूँ गुजरात के द्वारिका जनपद में, जिसे देवभूमि कहा जाता है, और उसी जनपद में एक तहसील है भाणवड़,
द्वारका जिला भाणवड़। ये गांव है राणपर।
राणपर गांव है। उस गांव के पहाड़ों में मैं घूम रहा हूँ। आप देख रहे होंगे कि हम लोग धूप से इस समय काले से हो रहे हैं और पूरा पसीना निकल रहा, दिखा दूं मैं आपको, देखिए पसीना पसीना हो रहा हूं मैं। और ये इतना मेहनत करने के बाद मैं आपको दिखा रहा हूं कि बौद्ध के भिक्षुओं ने बुद्ध की विरासत में किन किन पहाड़ों में गुफाएं बनाई, भित्ति चित्र बनाए, शिलालेख लिखे और यहाँ के स्थानीय लोगों को एक अच्छा जीवन जीने की कला सिखाई। मैं जिस गुफा पर खड़ा हूं उस गुफा पर, बुद्ध की गुफा पर बलात् कब्जा हो गया है। ये कब्जा इसलिए हो गया है क्योंकि आप सो रहे हो, क्योंकि आप अपना इतिहास भूल गए हो, आप अपनी संस्कृति सभ्यता से भटक गए हो, इसलिए जालिमों ने बलात् कब्जा कर लिया है। आप देख सकते हैं पीछे बहुत बड़ी अंदर गुफा है, लगभग तीन बिहार है इसमें अंदर, और पूरा जबरदस्ती सीमेंट का लिंग बना करके और ताला लगा करके ब्राह्मण यहाँ से अपना उगाही करते हैं। उनकी बढ़िया दुकान चल रही है, इसलिए क्योंकि आप संस्कृति अपनी भटक गए हैं। ये मैं दिखाऊं एरिया, इतना बढ़िया एरिया है, देखिए इधर आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा एरिया है, हरा भरा एरिया है, काफी बड़े स्तर से लोग यहाँ पर हैं। ये देखिए हमारे उपासक गण बैठे हुए हैं और पीछे देख सकते हैं आप किस तरह से इन लोगों ने, ये मोहम्मद भाई हैं, यहाँ के रहने वाले हैं।
ये मोहम्मद भाई राणपर
ये बताते हैं कि बीस साल पहले कोई यहाँ झंडा नहीं था, बीस साल पहले यहाँ कोई रंग नहीं था, ये गुफाएं साफ सुथरी हुआ करती थीं, इनका रखरखाव नहीं हुआ तो कुछ टूट रही हैं, कुछ मिट्टी। अब ये नीचे आप छेद देख सकते हो, तो मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए नीचे, बहुत नीचे, ये देखिए ये गुफा है नीचे बता रहे हैं ये, लेकिन चूंकि पानी बरसता है तो मिट्टी इतनी लग गई है।
ये भी गुफा है।
अंदर बताते लगभग पच्चीस बाई तीस का बहुत बड़ा हॉल है इसमें, और ये बहुत बड़ा अंदर है, इसमें लगभग दर्जनों बौद्ध भिक्षु सो सकते हैं। लेकिन आज वहाँ सीमेंट का एक फर्जी लिंग स्थापित करके कब्जा कर लिया गया है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की भी मिली भगत है, इसलिए क्योंकि उनकी संख्या ज्यादा है, वो भी कुछ कर नहीं पा रहे हैं। जाग जाओ और जाग करके अपनी विरासत को बचा लो, और कोई रास्ता अब बचा नहीं है। धन्यवाद।